दोस्तो आज मैं आपको पीलिया जिसी जुएंटिस के नाम से जानते हैं इंगलिश में से जुएंटिस खा जाता है उसके लिए बहुत एफेक्टिव वीडियो देने जा रहे हूँ दोस्तो इस वीडियो आपको मैं ये भी बताऊंगे कि आप कौन सी चीज खा सकते हैं कौन सी चीज नहीं खा सकते हैं साथ साथ किस कारण जुएंटिस के शिकायत हो जाते हैं जुएंटिस होता क्या है क्यों ऐसे समस्या हमारे शरीक के अंदर हो जाते हैं तो दोस्तों वीडियों पसंद आते प्लीज इसे लाइक जरूर करिएगा दोस्तों के साथ शेर करिएगा चैनल पे नए हैं तो सबस्क्राइब जरूर कर लेजे दोस्तों सबसे पहले समझते हैं कि पीलिया होने का मुख करण क्या होता है दोस्तों होता क्या है जब आपके रक्त में बहुत अधिक बीली रूबिन एक पीली नारंगी पदार्थ होता है ये आपकी ही लाल रक्त कोशिकाओं में पाया जाता है जब एक कोशिकाओं मर जाते हैं तो लीवर इसे रक्त प्रवास से चानता है और जमा करता है ताकि वे मल के रास्ते पित्त से गुजर सके अगर यह नहीं गुजरता है शरीर में कठा होने लगता है तो यह हमारे शरीर को पीला करने लगता है इसके वज़े से हमारा लीवर भी इंफेक्टर हो जाता है और इस बीमारी के वज़े से हमारे शरीर में कई सारे सिम्टम होते हैं इसके पता चल जाता है कि में जॉइंटिस की बिमारी है जैसे कि सिम्टम को अगर आप देखते हैं तो इसमें व्यक्तिकोसिल में दर्ध होता है लो ग्रेट का बुखार है मतली उल्टी आना भूग कम लगना तुचा में खुजली और ठाकान आध याइसे ल के त्यार होगी यह जो आपको दिख रहा है यह है पीपल का पत्ता दोस्तों यह पीपल की जो देखिए कोमल पत्तियां हम आपको दिखा रहे हैं ऐसे ही कोमल पत्तियां आपको लेनी है इसे ही हरी कोमल पत्तियां आपको लेनी है यह से नाजुक से होते हैं सौफ्ट से इन इसको पीज के आपको फाइन सा पेस्ट पनाना है इसके अनौवा आपको इसमें दूसरी चीछ जो चीछ लगेगी वो भी आपको इसमें डालना है वो है मिश्री मिश्री लिजिए मिश्री जो होती है धागे वाली जो मिश्री होती है वो आप लेंगे चलिए आपको दिखाते हैं धागे वाली मिश्री कैसे होती है ऐसे मिश्री जो चोटे चोटे पीसेज में आते हैं जो प्रशाद वगर में होता है वो नहीं लेनी है तो बहुत ही जादे फायदे बंद है तो आप इस रेमेडी में पीपल के पत्तों के अलावा ये धागे वाली मिश्री लेंगे इसको क्या करें इसको पहले कूट के इसका पौडर बना लीजे या फिर देखें यहां पे एक देखें जिस सरा से पीस लिए हुए हैं आप इसमे इससे धागा होता है इस धागे को निकाल देना है इसलिए पहले कूट के पौडर बना लेंगे तो धागा निकल जाएगा और इस धागे को निकालने के बाद इसी तरह से पत्तों को डालके मिश्री को डालके थोड़ा पानी डालके पीस लिया अब क्या करेंगे इससे आप छान लिजे, छानेंगे तो जो वेस्टेज हैं, मोटे मोटे जो पत्ते बगरा रह जाते हैं, वो पूरी तरह से निकल जाएंगे, बस आपको ये जो आपका जूस्पन के त्यार हुआ दोस्तों, ये आपके लिए दवा से कम नहीं है, बहुत इफेक्टिव ए राम बार तरीक है जो आइंटिस को जड़ से खतं करने के लिए, इसे बस आप लगा तार पांच दिन, इसे दो बार पीज़े, सुबह के टाइम पे एक बार और एक बार शाम के टाइम पे पीज़े, दो बार ये दो कुराग दवा के तरह इसको पी जाए, दोस्तों, बहुत जादे फायद की बढ़ियां सा रामबाण यह तरीका है जोएंटिस को जड़ से खतम करने के लिए तो इस तरह से अगर आप पानी डाल के इसमें बनाएंगे तो आपको यह जूस पुरा बन जाएगा अगर आपने थोड़ा सा पानी डाला है तो इसमें थोड़ा सा और पानी आट करके आध की आपको इसे फायदा मिंता है तो पांस दिन लगातार करिए दोस्तों यह देखिए दूसरा तरीका हम आपको बता रहे हैं जॉएंटिस को जड़ से कहतम करने के लिए Mollie जो हुता बहुत ज़्यादे टेगा ड़े तो फायदे मंद होता है जो अन्डियस के पेसेंटों मौली के पत्ते लिए MAR Kä लिंए मिल तो 50 ml के करीब पानी डाल के इसको भी मिक्सी के जार में पीस लीजे और बिल्कुल फाइन से जब बन जाएगा इसको भी छान के इस जूसको भी सुबा साम पीना चाहिए जिसे सुबा अपने पीपिल का पत्ता पी लिया तो एक से टीड़ गंटे के बाद मूली का पत्ता भी के लिए दोस्तों देखे इस तरह से यह कोमर पत्तिया इनी को इस तरह से पहले अच्छे से वाश करिएगा नहीं हो तो हल्का सा गुर्बुना पानी में इसको दो मिनट के लिए रख दीजे और आप इसको पीसके इसका आप इसका जूस बनाइए क्योंकि मोली की जो पत्त क्या नहीं है तो फिल्टर में आप जूस करिए या फिसको बॉयल करके ठंटा करके आप पानी तभी पिया करिए साफ सफाई का बहुत ध्यान देना होता है जो इसको पीसने के बाद इसी तरह से चान देंगे और यह जूस बनके आपका त्यार हो जाएगा इसे भी आपको 250 करें देंगे उस चार्च को बनाना सीक लीजिए उससे पेट की और यह तमाम बेमारिया दें दूर हो जाती है आपका लीवर इतना हैल्दी हो जाएगा इस चार्च को छाज तक्र के नाम से जानते हैं बहुत ही जल्दी मैं आप ब्रूट किया है आप उसे दिस्क्रिप्स लिए चेज बाहर का खाना ये सब बिल्कुल आपको बंद करना है खुले हुए खाने बिल्कुल नहीं खाने हैं पानी भी है तो उसे उबाल के पीजे साफ सफाई का ध्यान देना बहुत जरूरी हल्दी है उसको थोड़ी दिन के लिए आवाइट करिए दूध है उसे एक मही देने के बाद आप दूध हल्दी इस सारी जिजो का यूज करेंगे दोस्तों वीडियो कैसी लगी कॉमन सेक्टेर में जरूर बताईएगा और वीडियो पसंद आईए तो प्लीज लाइक जरूर करिए दोस्तों के साथ शेयर करिए और चैनल पे नए हैं तो प्लीज चैनल को सबस्क्राइब जरूर करने चे और लेटेस्ट वीडियो को नोटिफिकेशन के लिए आप बैल आइकोन को क्लिक करिए और अप्सन पर जरूर क्लिक करिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नई टॉपिक के साथ तक तक नखोग को ख्याल रखें थैंक्यू बाबाय टेक केर